गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में कनिष्क के शासन एवं उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, कनिष्क एक कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था, इसे कनिष्क प्रथम भी कहा गया है, ठीक है। और कुषाण वंश के बारे में भी हम आपको काफ़ी कुछ पहले पढ़ा चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और कुषाण वंश के बारे में तथा कनिष्क के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और एक इम्पोर्टेंट सूचना ये है कि यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि, ताकि आप, आप अपने फ्रेंड्स तक इन वीडियोस को पहुंचा सकें। और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण वीडियो देख सकें, ठीक है। तो देखिए, पढ़ते हैं कनिष्क का शासन एवं उसका साम्राज्य विस्तार। अनेक विजयों के द्वारा कनिष्क ने अपने लिए एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया। उसके विभिन्न लेखों तथा सिक्कों के आधार पर हम उसकी साम्राज्य सीमा का निर्धारण कर सकते हैं, ठीक है। तो हम अपन लोगों ने क्या है, पहले वाले वीडियोज में कुषाण वंश के सिक्कों के बारे में पढ़ा था, तो देखिएगा वहाँ पे आप वीडियो देख सकते हैं। उसका साम्राज्य उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में विंध्यपर्वत तक तथा पश्चिम में उत्तरी अफगानिस्तान से लेकर पूर्व में पूर्वी उत्तर प्रदेश एवं बिहार तक विस्तृत था। कई बार जो कनिष्क है इसका साम्राज्य विस्तार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा। राजतरंगिणी से जहां कश्मीर पर उसका अधिकार सूचित होता है, वहीं सुई बिहार तथा सांची के लेख सिंध, मालवा, गुजरात, राजस्थान के कुछ भाग तथा उत्तरी महाराष्ट्र पर उसके अधिकार की पुष्टि करते हैं। इसी प्रकार कौशाम्बी, श्रावस्ती, सार-, सारनाथ आदि के लेख पूर्वी उत्तर प्रदेश पर उसके अधिकार की पुष्टि करते हैं। यह एक अंतर्राष्ट्रीय साम्राज्य था। पुरुषपुर अर्थात पेशावर इस विशाल साम्राज्य की राजधानी थी, ठीक है। कनिष्क के शासन प्रबंध के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त नहीं होती। वह एक शक्ति संपन्न सम्राट था, ठीक है। और, उम, कनिष्क को कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक भी कहा गया है। लेखों में उसे महाराज, राजाधिराज, देवपुत्र कहा गया है। देवपुत्र की उपाधि से यह सूचित होता है कि वह अपनी दैवीय उत्पत्ति में विश्वास करता था। यह उपाधि उसने चीनी सम्राटों के अनुकरण पर ग्रहण की होगी, क्योंकि चीनी सम्राट भी अपने आप को स्वर्गपुत्र कहते थे।
थॉमस का विचार है कि देवपुत्र कुषाणों के शासकीय उपाधि नहीं थी, अपितु यह प्रजा द्वारा प्रदान की गई थी। इसी कारण इसका सिक्कों पर अंकन नहीं मिलता। आर एस शर्मा के अनुसार इसके माध्यम से उन्होंने अपनी स्थिति को मजबूत बनाने का प्रयास किया। रोमन शासकों के अनुकरण पर कुषाण राजाओं ने भी मृत शासकों की स्मृति में मंदिर तथा मूर्तियां बनवाने की प्रथा का प्रारंभ किया था। राजाधिराज की उपाधि से सूचित होता है कि कुषाण सम्राट के अधीन कई छोटे छोटे राजा शासन करते थे। प्रयाग लेख से सूचित होता है कि कुषाण शासक देवपुत्र के अलावा शाही तथा शाहानुशाही की उपाधियां भी धारण करते थे। शाही सामंत तथा शाहानुशाही स्वामी सूचक उपाधि हैं। तो ये उपाधियां हैं, इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार प्रशासन में सामंतीकरण की प्रक्रिया का प्रारंभ शक कुषाण काल से ही होता दिखाई देता है, ठीक है। यहाँ से सामंती जो व्यवस्था है वो उसके चिन्ह यहाँ से दिखाई देने लगते हैं। कालांतर में गुप्त सम्राटों ने इसी प्रकार की विशाल उपाधियां ग्रहण की। कनिष्क अपने विस्तृत साम्राज्य का निरंकुश शासक था। प्रशासन की सुविधा के लिए अपने साम्राज्य को अनेक क्षत्रपियों में विभाजित किया था। बड़ी क्षत्रपी के शासक को महाक्षत्रप तथा छोटी क्षत्रपी के शासक को क्षत्रप कहा जाता था। उसके अभिलेखों में अनेक क्षत्रपों के नाम मिलते हैं, जिससे ऐसा प्रतीत होता है कि वह अपने साम्राज्य का शासन क्षत्रपों की सहायता से करता था। सारनाथ के लेख में महाक्षत्रप खरपलान तथा क्षत्रप बनस्पर का उल्लेख मिलता है। खरपलान मथुरा में महाक्षत्रप था तथा बनस्पर वाराणसी में क्षत्रप की हैसियत से शासन करता था। उत्तर पश्चिम में लल तथा लायक उसके क्षत्रप थे। पश्चिमोत्तर भाग में कपिशा तथा तक्षशिला उसके शासन के केंद्र रहे होंगे। क्षत्रप के पद पर अधिकतर विदेशी व्यक्तियों की ही नियुक्ति होती थी, जैसा कि उनके नाम से ही पता चलता है। कुछ क्षत्रप आनुवंशिक होते थे। कभी-कभी एक ही प्रदेश के ऊपर दो क्षत्रप एक साथ शासन करते थे। इस प्रकार एक ही प्रांत पर दो शासक नियुक्त करने की विचित्र प्रथा का प्रारंभ कुषाण कुषाणों के समय में देखने को मिलता है, ठीक है। समुद्रगुप्त के प्रयाग लेख से पता चलता है कि कुषाण राज्य में विषय तथा भुक्ति जैसी प्रशासनिक इकाइयाँ होती थी। सामान्य नागरिकों के सम्मान क्षत्रप भी बुद्ध प्रतिमाओं की स्थापना करते तथा दान आदि देते थे, किंतु उनके वेतन तथा कार्यकाल के विषय में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती है।
मथुरा संभवतः है उसके शासन का मुख्य केंद्र था तथा दूसरा प्रशासनिक केंद्र वाराणसी था। कनिष्क के लेखों में किसी सलाहकारी परिषद का उल्लेख नहीं मिलता। कुषाण लेखों में हम पहली बार दंडनायक तथा महादंडनायक जैसे पदाधिकारियों का उल्लेख पाते हैं। संभवतः वे सैनिक अधिकारी थे। ग्रामों का शासन ग्रामिक द्वारा चलाया जाता था, जिसका उल्लेख मथुरा लेख में मिलता है। ग्रामिक का मुख्य कार्य राजस्व वसूल करके केंद्रीय कोष में जमा करना होता था, किंतु ऐसा लगता है कि कनिष्क का शासन अधिकांशतः सैनिक शक्ति पर आधारित था और इसलिए वह स्थायी नहीं हो सका था। ठीक है, तो हमने इस वीडियो में कनिष्क प्रथम जो कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था, उसके साम्राज्य विस्तार, उसकी शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की। और इसी प्रकार से आपको और भी नए वीडियो देखने को मिलेंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।